अब खूनी मंडे के साथ-साथ हमारी नई पेशकष फ्री की फ्राइडे भी एंजोई करो चेक आउट आर निव एक्स्क्लूसिव वर्र स्टोरी शॉटकट अब खूनी मंडे के साथ-साथ अंटेड ओफिस कड़कर ढूमा कोट निकिल एक बहुत ही रेपिटेड लॉयर था अपनी साथ-साल की प्रैक्टिस में बौाच तक एक भी केस नहीं हा रहा था और अपने फ्लॉलेस रिकॉर्ट पर उसे बहुत नाज भी था अभी हाल ही में उसने कड़कर ढूमा कोट में केसेज लड़ना शुरू किया था और वहाँ पर भी उसने अपने लिए एक अच्छा नाम कमा लिया था कड़कर ढूमा कोट का ओफिस पूरे दिन लॉयर्ज और क्लाइंट्स की हलचल से भरा रहता था वहाँ हर कोई बस अपने काम में मगन होता था पर एक दिन किसी केस में बहुत बिजी होने की वज़ा से निखिल अपने ओफिस का कुछ काम करना भूल गया वो काम अगले दिन के केस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था इसलिए निखिल ने डिसाइड किया कि वो रात में ओफिस में रुक कर बचा हुआ काम कम्प्लीट कर लेगा शाम को जब पियन ओफिस को लॉक करने आया तो उसने निखिल को कम्प्यूटर स्क्रीन के सामने बैठा देखा वो तेजी से निखिल के पास गया और उससे कहने लगा अरे साब आप अभी तक घर क्यों नहीं गए कल सुबा कर लीजेगा काम निखिल काम में बहुत बीजी था इसलिए उसने पियन की बात को इगनोर कर दिया लेकिन वो पियन फिर से निखिल को जाने के लिए कहने लगा पर इस बार उसने कुछ बहुत ही अजीब सा कहा साब ये कोई मामली जगा नहीं है राग को यहाँ कोई भी नहीं रुकता निखिल वैसे ही बहुत स्ट्रेस में था उसने फ्रस्ट्रेट होकर पियन को डाट लगा दी और वहाँ से उसे भगा दिया पियन डर कर वहाँ से चला गया और निखिल अपने काम पर वापिस लग गया निखिल के काम करते करते उसके लेफ्ट साइड वाले कंप्यूटर की स्क्रीन खुच से ओन हो गई निखिल को थोड़ा अजीब लगा और उसने उस कंप्यूटर का प्लग नीचे से ओफ कर दिया और फिर से काम पर लग गया पर कुछ सेकेंड बाद कुछ ऐसा हुआ जो शायर निखिलने कभी सोचा भी नहीं होगा उसके साथ वाली चेर खुच से पीछे हुई और फिर वापस अंदर आई मानो जैसे कोई चेर को पीछे खीच कर उस पर बैठा हो और उसके देखते ही देखते उसके बगल वाली कंप्यूटर स्क्रीन फिर से ओन हो गई निखिल कुछ समझ पाता कि इतने में ही उस कंप्यूटर के कीबोर्ड के बटन्स खुद दबने लगे मानो कोई उस कंप्यूटर को यूज कर रहा हो निखिल तुरंट अपनी कुर्सी से उठ गया और उसने साथ वाली चेर को धक्का मारा और कीबोर्ड की अवाज आनी बंद हो गई तब ही निखिल के ठीक पीछे से कोई गुजरा निखिल पीछे मुड़ा पर वहाँ कोई था नहीं निखिल वापिस घूमा तो उसके सामने रखी चेर धीरे धीरे उसके करीब आने लगी जैसे कोई उस पर बैठा उसे रोल करके निखिल के पास ला रहा हो निखिल के पैर वहीं जम से गए थे वो चेर रोल होती हुई निखिल के पैरों के पास आकर रुख गई निखिल को तो अपनी ड्रीम जॉब मिल गई पर जॉब हंट एक बहुत ही टारिंग प्रोसेस है अगर मैं आपसे कहूँ कि आप एक फ्री टेस्ट देकर अपने हिसाब की जॉब ले सकते हैं जहां आप निशा सार्थक और शुभम की जैसे एक सिंपल टेस्ट देकर स्विगी, ओला, अपग्रेड जैसे ही 200 प्लस कंपनीज में जॉब पास सकते हैं अब तक 42 करोड वर्थ की जॉब्स डिलिवर कर चुका है लास्ट मन्थ ही डेली 36 लाक वर्थ जॉब्स डिलिवर हुए हैं बहुत से कैंड़ेट्स की होडिंग्स भी दिख जाएंगे आपको अपने आसपास के एरिया में इतना ही नहीं टॉप तीन प्लेश कैंड़ेट्स को हर महीने मैक बुक आईफोन और अपल वॉट जैसे गुडीज भी मिलते हैं आप फ्रेशर हो या वर्किंग प्रोफेशनल अगर आपको अपने करियर को सही ट्रैक पढ़ लाना है तो री लेवल इस दे बेस्ट प्लाटफॉर्म फो यू डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करो री लेवल पर साइन अप करो और बिना एक भी पैसा खर्चा करे टेस्ट दे कर अपनी ड्रीम जॉब हासल करो निखिल के पसी ने छोटने लगे वो अब वहाँ से भागना चाहता था हिम्मत करके उसने जैसे ही अपना पहला कदम पीछे रखा उसे ऐसा लगा कि जैसे उसकी दांग को किसी ने पकड़ लिया है निखिल जोर से चीखा और जमीन पर गिर गया अब पूरे ओफिस की लाइड्स फ्लिकर करने लगी थी और सभी कंप्यूटर स्क्रीन्स खुच से ओन उफ होने लगे निखिल डरा हुआ जमीन से उठा और ओफिस के बाहर भागने लगा कि तभी उसके सामने ओफिस की चेर्ज, कीबोर्ड्स हवा में उड़ने लगे और इधर उधर गिरने लगे ऐसा लग रहा था कि मानो उस ओफिस के अंदर कोई तूफान आ गया हो ये सब देखकर निखिल के डर के मारे आंसु छूट गये थे उसे ये सब एक बुरे सपने की तरह लग रहा था उसने डर के मारे अपनी आखे बंद कर ली कि तभी उसे बंद आखों में एक सफेद रंग की तेज रोशनी दिखी वो रोशनी इतनी तेज थी कि निखिल की बंद आखों में भी वो उसे चुब रही थी निखिल ने अपनी आखे खोली तो उस चमकती रोशनी में उसे एक सफेद रंग की औरत दिखाई दी वो चलती हुई जहाँ जहाँ गुजर रही थी ओफिस का तूफान शांत होता जा रहा था धीरे धीरे वो औरत निखिल के करीब आ रही थी और निखिल मानो उसके वश में हो गया निखिल उसे अपनी तरफ आते हुए मुस्कुराते हुए देख रहा था वो रोशनी से बनी औरत की परचाई निखिल के सामने आकर खड़ी हो गई उसने निखिल के गाल पर अपना हाथ रखा पर उस औरत के छूते ही निखिल होश में आया और जोर-जोर से चीखने लगा उसे लगने लगा जैसे किसी ने उसके गाल पर जलता हुआ अंगारा रख दिया हो निखिल को होश आया तो उसे दिखा कि उसके सामने खड़ी औरत असलियत में एक भयानक आत्मा थी जिसके चेहरे पर बहुत सारी चोटे लगी थी और उसकी आँखें हरे रंग की थी निखिल को अब लगने लगा था कि उसकी मौत उसके बेहत करीब है पर तभी उसे पीछे से किसी ने खीचा और आफिस से भाड़ ले गया निखिल को बचाने वाला और कोई नहीं बलकि वही पियन था जिसको निखिल ने महां से भगा दिया था निखिल की हालत और उसका जला हुआ चेहरा देख कर वो पियन बहुत घबरा गया और उसने बताया कि निखिल की चिंता में वो आधे रस्ते से वापस ओफिस आ गया था ओफिस के नीचे पहुचते ही उसे निखिल के चीखने की अवाजें आई और वो दोड़ कर उपर आ गया उस भूड़े पियन ने निखिल को बताया कि कड़कर ढूमा कोट का ओफिस एक भूतिया जगा है बहाँ एक नहीं बलकि कई आत्माएं हैं जो रात में बहार निकलती हैं कहते हैं कि एक औरत को गवाही देने से रोकने के लिए कोट के पास चाकू से मार दिया था तब से उस औरत की आत्मा भी बहीं भटकती है उस कोट में सूरज ढलने के बाद कभी कोई भी नहीं रुकता इसलिए वो निखिल को भी वहाँ रुकने से मना कर रहा था ये सब सुनकर निखिल की रुख आप गई उस दिन के बाद से निखिल ने कुछ दिनों के लिए ऑफिस से चुट्टी ले ली उसके चेहरे का घाउं तो भर गया और उस रात जो घाउं उसके दिल और दिमाग पर आए वो शायद कभी ठीक नहीं हो पाएंगे दोस्तों कड़कर ढूमा कोट के ऑफिस के बारे में काफी सारे निउस चैनल्स ने भी रिपोर्ट किया है कि वो हॉंटेड है ये वीडियो क्लिप जो आप देख रहे हैं ये ऐसी ही एक निउस प्लाटफॉर्म अमर उजाला ने अपनी ओडियन्स के साथ शेर की थी है ना ये क्लिप दिल देहला देने वाली क्या आप ऐसे ओफिस में काम कर सकते हैं हमें कमेंट्स में जरूर बताइए गाइस रिसेंटली री लेवल पर पांच नई काटिगरीज इंडिद्यूस हुई है हमारी अगले हफते की कहानी रेजिडेंट इवल स्पोडिफाई पर अल्डेडी लाइव है तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करिए और जल्दी से उसे सुनिये और हमाना चैनल खूनी मंडे जरूर से सब्सक्राइब कर दीजे